वीडियो हम जानने वाले हैं कि 12th standard का जो एग्जाम स्टार्ट होने वाला है, तो इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं कि आप जो है कैसे पास हो सकते हैं। तो वीडियो को लास्ट तक देखना, वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं होगा, 2 मिनट के अंदर आप पूरा समझ जाओगे कि आपको कैसे पास होना है। अगर अभी तक आपने पास होने के लिए अभी तक आपका कोई स्ट्रेटेजी नहीं है तो देखो ऐसा है कि आप लोगों का जो एग्जाम 21 फरवरी 2024 से जो स्टार्ट होने वाला है, तो इसके लिए देखो इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ कि combined passing rule क्या होता है, combined passing rule से 12th standard वाले कैसे पास हो सकते हैं। यह वीडियो जो है साइंस वाले और कॉमर्स वाले स्टूडेंट दोनों के लिए है। तो पहले चलिए देखते हैं साइंस वाले स्टूडेंट के लिए। तो जैसा साइंस में जो है टोटल 6 सब्जेक्ट है, तो अभी एग्जाम्पल बताता हूँ। जैसे कि आपका जो प्रैक्टिकल एग्जाम होने वाला है फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ का, तो अभी फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी का जो एग्जाम होने वाला है इंटरनल एग्जाम वो 30 मार्क्स का होगा और जो मैथ का है उसका 20 मार्क्स का होगा। समझ लो कि आप लोगों को 30 में से 25 मिला इंटरनल में और आपका जो एग्जाम होगा 70 मार्क्स का, उसमें से आपको जो है 15 मिला, तो 25 और 15 40, क्या आप पास हो? हाँ, जो एग्जाम का रिजल्ट आता है वो कॉलेज से जो मार्क्स मिलता है और जो आपको जो एग्जाम देना है दोनों को कंबाइन कर कर मार्क्स जो आपको है 35 लाना है। जैसे कि आपको मैथ का बताता हूँ, मैथ में आपको 20 में से 18 मिला आपके कॉलेज से इंटरनल एग्जाम में, और आपने जो है मैथ के एग्जाम 80 मार्क्स के एग्जाम में से आपने जो है 20 मार्क्स लाया, तो 20 और 18 कितने हो गए 38, तो आप पास हो या फिर फेल? आप पास हो। ऐसे ही देखो आप कॉमर्स वाले स्टूडेंट का देखते हैं, कॉमर्स में जैसे पूरे जो टोटल 6 सब्जेक्ट हैं, अभी समझा देता हूँ कि OCM और SP में आप लोगों का जो इंटरनल एग्जाम 20 मार्क्स का हुआ, जो भी समझ लो बीके सब सारे में 20 मार्क्स का होता है, 20 में से आपको 18 से 19 मिला, समझ लो आपको 18 मिला, और आपका जो अपना कॉमर्स का जो है 80 में से आपको SP BK कोई भी सब्जेक्ट में अगर समझ लो SP का एग्जांपल दे रहा हूँ, तो SP में अगर आपको 80 में से 20 मिला और 18 आपको स्कूल से मिल गया, कॉलेज से मिल गया, तो आपका 20 और 18 कितना हो गया 38, तो आप पास हो या फिर फेल पास? तो आप पास हो, क्योंकि जो है आपको पास होने के लिए एक सब्जेक्ट में 35 चाहिए, इंटरनल प्लस एक्सटर्नल दोनों मिला के 35 चाहिए। तो इसी प्रकार इंग्लिश का भी, इंग्लिश का पहला पेपर, इंग्लिश के पेपर में अगर आपका जो है इंटरनल एग्जाम में 20 में से अगर आपको 17 मिले और आपका जो 21 फरवरी का एग्जाम होगा, अगर इंग्लिश का पेपर अगर आपका अच्छे से नहीं गया और इंग्लिश के पेपर में आपका जो है 18 में से सिर्फ 18, आपका जो इंग्लिश का पेपर है उसमें से आपको जो है 18 मार्क्स मिला 80 में से, तो 18 प्लस 17 कितना हो गया 35, आप पास हो या फिर फेल? आप पास हो। इसी प्रकार combined passing rule है। Okay friend, bye.